हमारे साथ जुड़े हैं। ak mishra जी हैं, राजनीतिक विश्लेषज्ञ के तौर पर हमारे साथ जुड़े हैं। ak mishra जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत कर रहा हूं। ak mishra जी, आपके पास आ रहा हूं। ak mishra जी, क्या वाकई जब जब ऐसे बयान सामने आए हैं, हमने देखा है जब इतिहास के पन्ने को पलटते हैं कि नुकसान होता है किसी भी पार्टी के नेताओं को और खासतौर पर कांग्रेस को नुकसान हुआ है। अब जब ये बयान दिया गया है, हालांकि मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से सफाई भी दे दी गई है, क्या कर्नाटक चुनाव में नुकसान होना कांग्रेस को तय है? ak mishra जी।
देखिए, नुकसान तो केवल ऐसा नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टी या इलेक्शन के रूप में होता है, सदियों हजारों सालों का इतिहास रहा है।
जी।
अपशब्द, गलत बयानबाजी, इन सब चीजों से जो है नुकसान, बड़े बड़े साम्राज्य मिट गए हैं।
हम्म
इंडिविजुअल लेवल और पॉलिटिकल पार्टी को तो छोड़ दीजिए।
ठीक है।
बोली एक अमोल है, जो कोई बोले जान ये तराजू तौल के तब मुख बाहर आन। स्पेशली आज की डेट में जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है कि आपने कुछ बोल दिया, कुछ ट्वीट कर दिया, कुछ टाइप कर दिया, तो वो आगे सैकड़ों साल तक उसको रिप्रोड्यूस किया जा सकता है, वो सेव हो जाता है कहीं ना कहीं। तो डेफिनेटली अगर आप किसी देश की संस्कृति, भाषा, कल्चर, इन सब को न समझते हुए बोलेंगे तो वो देश की जनता को चुभता है और उसी के परिणाम स्वरूप या तो उस आदमी की साख कम हो जाती है या संविधान के हिसाब से कुछ एक्शन होता है या इलेक्शंस में वो हार जाते हैं।
हम्म
और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊं, रही बात कांग्रेस की, मैं तो ये मानता हूं कि भाजपा कांग्रेस या किसी भी तरीके से शब्दों के द्वारा किसी का अपमान नहीं करना चाहिए।
हम्म
कोई भी नेता हो, कुछ भी हो, तार्किक तरीके से बोलिए, अच्छे तरीके से बोलिए, इंडिविजुअल होके किसी को नुकसान या अमर्यादित शब्दों का प्रयोग न करिए।
हम्म हम्म
मुझे ये दिखता है कि कांग्रेस में बार बार ये इस चीज की गलतियां करते हैं, तो कांग्रेस के नेताओं को मुझे ऐसा नजर आता है कि उनको इस देश की मिट्टी, इस देश की संस्कृति, इस देश की लैंग्वेज, भाषा का उनको ज्ञान नहीं है। अगर मैं हिंदी और संस्कृत की बात करूं तो हिंदी और संस्कृत तो इतनी रिच लैंग्वेज है कि एक बिंदी, एक हलंत लगा देने से पूरे उदाहरण बदल जाते हैं, मतलब बदल जाता है।
हम्म हम्म
और ये मणिशंकर अय्यर ने माना है। जब उन्होंने बोला मोदी जी के बारे में बोला, तो फिर बाद में उन्होंने सॉरी किया कि भाई मुझे नहीं पता है।
ठीक है, आप ही कह रहे हैं कांग्रेस को ज्ञान की कमी है। हाँ हाँ आ रहा हूं रत्नाकर जी, बस बात पूरी हो रही है।
तो ये मान लीजिए कि कांग्रेस के नेता कॉन्वेंट एजुकेटेड है, फॉरेन एजुकेटेड है, वो कैम्ब्रिज में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, जहां पे अंग्रेजी माहौल बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
भारत, जहां की अगर मैं अपने पूर्वांचल की बात करूं, कोस कोस पे बदले पानी, चार कोस पे बदले बानी, तो न इनको यहाँ की लैंग्वेज की पता, न शब्दों के गूढ़ रहस्य पता है, न न समास, न किसी और जो ग्रामर होता है, कुछ पता है ही नहीं।
हम्म चलिए ठीक है सर, आपके क्या कहने का मतलब था आप समझ गए होंगे राजनेता। अब मैं चर्चा को आगे बढ़ा रहा हूं, अगर किसी को कोई बात गलत लगे तो वो क्रॉस क्वेश्चन भी कर सकता है।
ये अर्थ का अनर्थ करते रहेंगे और आगे भी होगा।
हाँ ठीक है रत्ना, आप जरूर दीजिएगा, लेकिन ak mishra जी मैं आपके पास आ रहा हूं। ak mishra जी, अभी जो कर्नाटक को लेकर हम देख रहे हैं कि किस्सा अपने अपने हिसाब से हर एक पार्टी बता रही है। अभी रत्नाकर जी किस्सा कर्नाटक का बता रहे हैं, भैया क्या क्या हो रहा है, बीजेपी कह रही है नहीं अनर्गल बातें हैं। क्या लगता है आपको, क्या वाकई जो सर्वे की बात रत्नाकर जी कह रहे हैं कि कई सर्वे आ रहे हैं इस वक्त कर्नाटक में कांग्रेस जीत रही है, क्या आगे आने वाले समय में कुछ दिखता है आपको परिवर्तन? ak mishra जी।
इसके पहले <clears throat> last में जब कर्नाटक में मुख्यमंत्री थे, आ, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, जो लास्ट उनके थे, तो जस्ट इलेक्शन के बाद ही एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और वहाँ पे जितने मीडिया वाले थे एडवांस, वो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने टीवी पे देखा था, पत्रकारों ने एडवांस बधाई दी थी और एक पत्रकार का उसमें तो ये शब्द थे कि सर मतलब आपको बहुत बहुत बधाई हो, आप नेक्स्ट टाइम सी एम बनने जा रहे हैं।
जी। हम्म
तो सर्वे वगैरह देखिए, जनमानस का एटीट्यूड या ओपिनियन बहुत तेजी से बदलता है, आधे घंटे एक घंटे, यानी घर से मूड बना के चले कि फलाने पार्टी को देंगे, वहां पहुंच के बात किया, लाइन में खड़े खड़े उनका मूड बदल जाता है।
हम्म
तो ठीक है, एक एनालिसिस करने के लिए और देखने के लिए कि किधर रास्ता जा रहा है, सर्वे उर्वे ठीक है, इस पे बहुत ज्यादा वो नहीं। मैं बोलना ये चाहता हूँ कि अगर कांग्रेस आना चाहती है या बी जे पी आना चाहती है तो शुभकामनाएं दोनों के लिए, सारी पार्टियों के लिए है।
हम्म हम्म
लेकिन अगर कांग्रेस रिप्लेस करना चाहती है किसी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट को, तो ये देख लेना चाहिए कि वो कितनी स्ट्रांग है सेंट्रल में, पूरे देश में या कर्नाटक में। ये इतना इजी टास्क नहीं है जितना कि हम डिबेट में बैठ के बोल देते हैं। वाइस वर्सा ये केस बी जे पी के लिए भी होगा कि अगर बी जे पी क्लीन स्वीप भी करती है या लार्जेस्ट पार्टी बनती है तो बहुत चुनौती वाला काम उनके लिए भी कर्नाटक में दोनों पार्टियों के लिए बन गया है।
हम्म हम्म हम्म
तो यानी पसीना तो बहेगा ही बहेगा। दोनों लोगों से निवेदन यह है कि पसीना बहाइएगा खून मत बहाइएगा।
चलिए ठीक है रत्नाकर जी, रत्नाकर जी आप ही के सवाल का जवाब मैं लेने की कोशिश कर रहा था। एक ही।